कोट ने दोशी करार दिया और उसके उपर पांच मिलियन डॉलर का फाइन भी हुआ और नतीजा ये हुआ कि सोले और और ती जिनसे उसने छेट-छाड की थी और जो सामने नहीं आई थी उनका भी होसला बुलंद हो गया तो मुझे लगा कि ये मुझे फॉस्ट हैंड इन्फरमेशन अपनी बहनों को यहां देनी चाहिए कि ये हवा हवाई बात नहीं है प्रेजिडेंट ट्रम्प को कोट ने घोशित किया है जज के द्वारा उसके बाद क्या हुआ कि बेशरम आदमी की और बदकार आदमी की आज हाथे नहीं बदलते हैं उसने फिर बख्वास करनी शुरू की अब कर उस और ने ये कहा है कि अब वो एक और केज डालेगी तो इसलिए मैं ये कहना चाहती हूं कि ये हमारा जो सपोर्ट है ये किसी के खिलाफ नहीं है ये हमारा पहलबानों के हक में न्याय के हक में और अच्छाई की बुराई पर जीत हो ये उसके हक में है और जहां तक डरने डराने की बात है वो हमारे खून में ही नहीं है मेरे स्वर्गिये पिताजी अंग्रेजों के खिलाफ लड़े थी जब सास नहीं ले सकते थे तब उन्होंने आवाज उठाई थी बरफ की सिल्वियों पर लेटागर और ये मेरे पुलिस वाले भाई सुन रहे होंगे उन दिनों भी अंग्रेजों के टाइं में भी पुलिस और अधिकारी तो हमारे ही थे ना वो कोई अंग्रेज तो नहीं थे ना तो हमारे पिधाजी बताते थे कि इतना पीटते थे बाद में वो एमेले बन गए तो वही थानेदार जो पिटवाता था वो कपता पाता आया के चादरी सहाब क्याते बेटा तू भी हमारा ही बेटा है तू वो कर रहा था जो तुझ से हाकिन करवा रहा था तेरे खिलाफ मेरे मन में कोई भी बुरी भावना नहीं है। मेरी सद भावना हैं अग्रेजों के प्रती भी मेरी कोई दुर भावना नहीं थी लेकिन हम भारत को आजाद करवाना चाहते थे। इनी शब्दों के साथ मैं अपनी बेहनों को, अपने धायों को, भुजुर्गों को, माताओं को सबकों मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपके साहस को मेरा सादर प्रणाम और म्याय के प्रती जो इतना बड़ा हवन आपने छेड रखा है उसमें कुछ न कुछ आहुती मैं भी द कर जाओंगे, ताके मैं ये समझो कि अभी भी स्वराज, स्वराज ही है, स्वराज गुला नहीं हुई है, ना हुई है, ना होगी, चाहे मैं अमेरिका में जब सारा हिंडुस्तान, मर्जी से नहीं, लेकिन सरकार के गंडे के दर से, जो नारे लगा रहा था, तब भी मैंने यही कहा था, कि चार वर्ष का खेल है, और जनतंत्र में, जनता मजबूत हो जाए, तो ताना शाह कुछ नहीं कर सकता, अगर आज हम सब ये तै कर ले, कि एक दो को नहीं, हम तो सारा हर्याना जेल में जाएंगे, कि इसके बाप के पास इतनी जेल हैं, कि वो भर देंगे, वो जीट तो इसलिए जाते हैं, कि वो चार को हतकड़ी लगाए, तो पाँच भाग जाते हैं, अगर हम सब, हमारे पिटाजी के टाइम में एक नारा चलता था, वो कहते के जेल भरो के कारण ना, तो जोग दख जाएंगे, तो नारा चलता था, राशन है, तो जेले खोलो, जेल से भागने का नहीं, कि राशन है, तो जेले खोलो, और एक दो को डंडे नहीं, आप नूकलियर बांबी डलवा दो, अगर बैं डलवा दोगे, तो भला ये नारे कौन सुनेगा, ये दिन में तस-दस पोशाग जो पहनी जाती हैं, मीटिंग में आने पर एक, बाहर जा आने पर दूसरे, उनको कौन देखेगा, और वैसे भी, जो इतिहास को नहीं जानते हैं, नहीं पढ़ते हैं, वो इतिहास जीने को मजबूर हो जाते हैं, मुसलीनी के साथ क्या हुआ था, उल्टा टांग दिया था जंताने, चौराहे पर, उसको और उसकी गर्ल फ्रेंड क उल्टा टांग दिया था, हिटलर के साथ क्या हुआ था, बंकर के अंदर खुद गोली मार के मरा था, और किसी के कितने स्टैलिन के साथ क्या हुआ था, और ये ट्रम्प जो है ना, जिसके बहुत हमारे कुछ लोग यहां पर पूजा करते हैं, ट्रम्प के लड़की आई, उसके लिए भी चापलू सी, जीब कोई इतनी से नहीं, इतनी निकले हुई थे, कुछ लोगों की जीब अगर आप निकलवा कर देखेंगे, उसके उपर ट्रम्प की एड़ी की चाप मिलेगी, लेकिन, ना तो मैं अमेरिका में रहते हुए ट्रम्प से डरी थी, ना मैं हिं दूस्ताना के डर रही हुए, क्योंकि हम हैं आजादी के दीवाने, पैसा है नहीं है, रोटी है नहीं है, भाई हमें नारे लगाने की और बोलने की आजादी बोले जाए, उस डालत का, उस डालत का भी क्या फाइदा, कि हम सांस नहीं ले सके, हम बोल नहीं सके, हम अपनी आवाज नहीं उठा सके और जो कुछ मैंने ऐसे ही मीडिया में सुना वहां पर के बच्चियों ने एक बार फैसला किया कि हमारे हक में फैसला नहीं होगा तो हम मैडल वापस दे देंगे मैं उन बेटियों से कहना चाहती हूँ बेटा ये मैडल किसी की खैरात नहीं है ये आप जब छे साल की होंगी तब से आपने जिस्म को फूकना शुरू किया होगा ये मैडल प्राप्त करने के लिए ये मैडल आप जीत कर लाई है भीठ में नहीं लाई है ये मैडल आपके है और आपके ही रहेंगे ये हम लोग शपत खाते है और मैं चाहती हूँ कि जो भी यहां मौजूर है वो आज से इस मन में ठान ले कि ये 73 साल की बीमार महिला अगर किसी से नहीं डर रही है तो भला हम क्यों डरेंगे आपको शुच्छ से कम शक्तिशाली है क्या मेरी अंदर तो क्या शक्ति है महत्मा गांधी वाली शक्ति है कि बिलकुल बोदा सा आदमी था एक अरियाने के आदमी को किसी ने कहा कि दीवांदी को तो पता नहीं, देखन में दैसा है कि साकल नहीं खोल सकता, मैं भी उन्हें मैं से हूँ, चाहे देखने में मैं ऐसी लगो कि इसके वसका कुछ नहीं है, लेकिन आत्मा और आत्मा की शक्ती इतनी है, कि बड़े बड़े तानाश्याहों की कुर्सियां हिला डाल किसीनी शब्दे के साथ, मैं आपको आपनी मुझे अपने शब्द वैक्त करने का अफसर दिया, उसके लिए बहुत बहुत आभारी हों, और मैं चाहती थी, कि अगर वो बेहने यहां हों, वो जो पहलवान लड़किया हैं, तो एक बार उनको यहां बुला कि उनकी होसला अ ना, ना, नो प्रोब्लम, बहुत बहुत धन्यवाद सवराज लामबाजी जो अमेरिका से चल करके अपने पहलवानों, खिलाडियों को समर्थन देने के लिए यह जंतर मंदर पर पहुंची, और बहुत ही अच्छी लाइन बोली, कि तेटर साल में मैं किसी से निडरती तो आप तो जवान है, आप क्यों डूरे रहे वो, तो यह ड्रने और ड्राने की बात अब काफ़ दूर चली गई, और आगे से नयाय मिले, उसके लिए काम करेंगे, एक बार शवराज लामबा के लिए जोर दर तारिया आप जाएं, और हमारे पीच में सौंबिर पहलवान, ज जिला प्रिशत चे, और उनके साथ प्रेम पहलवान, जो चोधर हरेंदर सिंग जी की टीम है, उनका भी सेव लारान सर्मा जी, और कुनकुना जी बताओ, जजमिर कुन्डो जी, इसमिर सर्मा जी, संदेब करभ जी, अजेद सिंग जी, जो पूरी की पूरी टीम है और लगातार जो हना, यहाँ पर बढ़ने के तरफ से आप समय का सवागत करते हैं, और जो आप पूरी टीम के साथ पहुँचे, आपका बहुत बहुत धियावाद, बोलो का जी, बोल लिए आजाओ, एक सेगंड आजाओ, इसी साइड आजाओ, आप आओ, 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 आओ जी, आपको, आओ, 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 इसी, बिए बहुत बेहें हैं, लाड़ी और शे प्तिसाली, अगर संस्कृति से भरी नहीं होती तो जो छेड़ खान करीता रहते उनको वहीं पटक देती और ये आप लोगों के सामने है और इसको इतनी ही मजबूत रखना आप लोगों के सिर पर में डाल रहे हैं खालो शाची तुम संगार्ज करो शाची तुम संगार्ज करो बवीता तुम संगार्ज करो बवीता तुम संगार्ज करो विनेश तुम संगार्ज करो बजरां तुम संगार्ज करो जेवी तेजा जी धन्यवाद आपको प्राज लामबा जी और यहाँ पर अम बेड़ कर समाच से पुरे जट्टे के साथ जो पहुंचे हैं नाम क्या जी राकेश फरजापती जी उनके पुरे टीम और लाकों की तादाद में जो यहाने के लिए तियार बैठी है और जीस दिन भी यहाँ पर देने को समर्थन जड़े से जड़े देने की बात आएगी तो लाकों की सिंक्या में यहाँ पर पहुंच जाएंगे